हेलो गई स्वागत है उसे एक और नहीं वीडियो में आज मैं आपको मुझे बारे में बताने जा रहा हूँ मैं इस वीडियो को पंजाब पुलिस केजरीवाल मौधी सरकार हर जगा ट्विटर पे जरूर शेयर करना है ताकि जल्दी से जल्दी एक्शन लिया जाए जिरो ने मेरेसाद ऐसा किया है अपको बताओगा थोड़े दिन पहले मैंने एक पो पंपलाटी के उपर एक वीडियो मना रही ठी पूपे लगा लगया किसी की को फाल तो नहीं बोला जैसा कि आप लोग देख लो यह बंदा इसकी करेक्टर आइडी यह है ठीक है अभी फिलाल अभी इसने आइडी कार्ड का अपना नाम चेंज कर दिया डर के मारे कि यह जो पारस भाई की साथ इसने जो हासा किया इसकी तो भाई छोड़ेंगे नहीं हम मैंने सिर्फ रखे थे ऐसे लिए गया वह किसी को बुरा लग गया उसने मुझे फोन किया कि द्याब ढांब को रिनेम कार्ट यहां थे नाम करेक्टर आइडि बनाए हुई है यही वह माधर चोद है जिसने आइसा किया इनको बेहन को सजाम बनेसी माधर पकड़ो इनको मादर चोत कहा है यह है यही है जिसने पारस भाई के साथ किया मेरे कोई शौक नहीं है यूट पर वीडियो अप्लोड करने का पारस भाई ने बोला है डी मोटिवेट करूं सब लोग में को सपोर्ट दिखा वाई मेरे नाट की पूरी हड़ियां तूट गई है यहां सरजरी हुई है मेरे आख के अंदर चोट लगी है मेरे हाथ की हड़िय तूट गई है मेरे पीट में बहुत चोट लगी है मेरे पैर की हड़िय तूट गई है मैं किस तरीके से वीडियो मना रहा हूँ आप तक पहुँचा कि मुझे फोन किया और मुझे गालिया देने लग गया फोन पे एंड मैंने उससे बोला भाई क्या चाहते हो तो उसने बोला मैंने तिर से मिलना है तू मुझे अपने अड्रेस दे मैं तुझे आ के बताता हूं मैं क्या चीज हूं और उसने मुझे डर गाने और धबगाने की पूरी कोशिश की उस दिन तो बुझे लगा भाई फोन पे डरा रहा है कौन सा ही आ जाएगा घर पे है न तो मैंने उसको बोला भाई यार क्या मिचेवर बन के बात कर ले थोड़ी सी बच्चों जैसी बाते कर रहा है मैंने तुझे कुछ फाल तु बोला नहीं तु मुझे गालियां दे रहा है इतनी बात हुई मैंने उसका फोन कार्ड दिया फिर उसने काफी सारे बन्दों से मेरा एडर्स निकलवाने की कोशिश की और मेरा एडर्स निकलवाया उसके बाद उसने किया कि आप मुझे नहीं बता बट आज परसो की बात बता रहो परसो डाकू ने मुझे धंगी दी थी आज मेरे घर पे सुबे छे वजे मैं सो रहा था कोई गेट खट खट आता है मम्मी गेट पे जाते मम्मी पूछते कोन तो वो बोलते पारस से मिल ला है तो मम्मी वो लगा चलो कोई दोस्त होगा मम्मी ने गेट खोल दिया उन सब के पास हत्यार थे लोहे की रोड थी और आठ बंदे आये थे वो सीधा मेरे कमरे में आये मेरी मम्मी को धक्का मार के उन्होंने गिरा दिया और वो मुझे पागलों की तरह मारने लग गए मैं उ इतना मारा मुझे मेरे हाथ की हड़ी, मेरे पैर की हड़ी, मेरे नाक की हड़ी, मेरे शरीर में इतने सारे जख़ब हो गए हैं बहुत मुश्किल से वीडियो मना रहा हूँ आप तक ये बात पहुचा रहा हूँ मुझे आप सभी के सपोर्ट की जरूरत है जितने चैनल और करो सबक्सक्राइब करो ये विटियो destroy रहे हैं करे हैं कोई नहीं कुछ अपडेट नहीं है तो मैं हाथ जोड के आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं कि आप अगर चाहोगे तो मुझे जरूर इंसाफ मिलेगा एंड जो आठ बंते मुझे मारने आये थे वो गाड़ी पे आये थे दो बाइट थी एक एक्टिवा थी एंड सब के पास हत्यार थे जो मुझे बचाने आ रहा था उसको भी भगा रहे थे बोल रहे थे हम तुम्हें भी मारेंगे हमाइपा हत्यार है अगर कोई आगे आया तो जान से मार देंगे धंकी दे रहे थे और मैं मुझे नहीं पता इस वीडियो के बनाने के बाद मैं बच्चों का कि नहीं क्योंकि बहुत ज्यादा चोटे लगी हैं सांस भी नहीं ले पा रहा हूं मुझ से सांस ले रहा हूं कुछ खा नहीं पा रहा हूं एंड बहुत ज्यादा सीरियस कंडिशन है और अभी वो दोबारा भी हमला कर सकते हैं डो आइडिया बट अभी मैं अपने इस वाले घर से कहीं और शिफ्ट हो रहा हूँ सिफ्टी के लिए बट आपके प्यार और सपोर्ट की बहुत जरूरत है इस वीडियो को जाद से जादा शेयर करो हर नई उस चैनल पर हर बंदे के पास ये वीडियो जानी चाहिए ताकि मुझे मेरे को वो मिले क्या गहता है उसे इनसाफ मिले प्लीज इतना काम आप कर सकते ह आपको बता है मैं कैसा हूँ अस तक मैंने किसी को कुछ बुरा नहीं बोला कुछ बुरा नहीं किया अपका प्यार और सपोर्ट चीए बस बाकी मिलते हैं अगर बचे तो